तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं samsung के मोबाइल में जो samsung की गैलरी ऐप होती है उसके अंदर के बेस्ट हिडन फीचर या बोल सकते हैं टॉप हिडन फीचर। दोस्तों इन फीचर को यूज़ करके आप Samsung Gallery में आपके जो टास्क है बहुत ईजी कर सकते हैं, कंफर्टेबल वे में कर पाएंगे। दोस्तों इन फीचर को शायद ही आप जानते हो या आप जान भी सकते हैं दोस्तों, कुछ लोग जानते होंगे कुछ लोग नहीं भी जानते होंगे दोस्तों। तो वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे क्या फीचर है, कैसे यूज़ करना और कहाँ कहाँ ये मिलने वाले हैं दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको जाना है अपने मोबाइल की गैलरी ऐप में। तो मैं यहाँ पर कर लेता हूँ अपनी गैलरी ओपन। यहाँ पर आप देखें जब आपकी गैलरी ओपन होगी तो आपको ऐसा यहाँ पर दिख रहा होगा। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहला जो फीचर है, आप इसको यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको जूम कर सकते हैं जितना आप देख रहे हैं यहाँ पर तीन मैक्सिमम, यहाँ पर आप तीन तक इसको जूम कर सकते हैं, उससे ज़्यादा जूम नहीं होगा। उसके ज़्यादा अगर आप जूम करेंगे तो वो अपने साइज़ के हिसाब से जो भी फ़ोटो की साइज़ होगी, लाइक रेक्टेंगल में होगी, साइज़ लैंडस्केप में होगी, पोर्ट्रेटर में होगी, तो उसके हिसाब से वो एडजस्ट हो जाएगी। अगर आप उसको तीन तक एडजस्ट करेंगे तो सही रहेगा। उसके ऊपर अगर आप उसको एडजस्ट करना चाहेंगे, तीन तक करेंगे तो सही रहेगा। उसके ऊपर अगर आप करेंगे तो अपनी फ़ोटो की साइज़ की तरह स्टेट हो जाएगी। और नीचे आप मैक्सिमम मिनिमाइज, इतना मिनिमाइज कर सकते हैं कि एक रो में नाइन फ़ोटो तक आ जाए, जिससे आप इजीली कोई भी फ़ोटो को ढूंढना हो तो आप इजीली उसको ढूंढ पाएंगे। तो ये सबसे पहला फीचर या सबसे पहला जो हिडन फीचर ये था। उसके बाद दोस्तों जो दूसरा फीचर फीचर है उसके लिए आपको जाना होगा यहाँ एल्बम में। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर आपकी सारी एल्बम मिल जाएंगी, आपकी जितनी भी एल्बम होगी यहाँ पर आप एल्बम मिल जाएगी। यहाँ पर अगर लाइक अपनी कोई भी एल्बम पे आपको क्लिक करना हो तो मैं आपको लाइक मैंने ये अपनी ये वाली एल्बम को क्लिक कर लिया। तो यहाँ पर आप देखेंगे जितनी मेरी फ़ोटोज़ हैं यहाँ पर आपको दिख रही होंगी। तो सबसे पहला यहाँ पर फीचर ये है कि आप यहाँ पर गैजेट्स को यूज़ करके यहाँ पर आप जैसे यूँ करेंगे, यहाँ गैजेट्स का यूज़ करते हैं आपको सामने यहाँ साइड में फोल्डर्स मिल जाएंगे सारे। कोई से भी फोल्डर में आपको यहाँ जाना हो या एल्बम मिल जाएंगी। सिंपली आपको यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप अपना एल्बम चेंज कर पाएंगे। आप देख रहे हैं सारी एल्बम आ जाएंगी, जितने भी आपके फोल्डर्स है सारे फोल्डर्स यहाँ पर आ जाएंगे। आप देख रहे होंगे नॉर्मली आपको उस पर क्लिक करना है और क्लिक करके आपकी सारी एल्बम्स यहाँ पर खुल जाएंगी, सारी फ़ोटोज़ यहाँ खुल जाएंगी, जो भी फ़ोटोज़ या वीडियो जो भी होगा आप यहाँ पर उसको खुल जाएगा, जो कि बहुत ही बहुत कमाल का फीचर है, आप उसको यूज़ कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों जो सेकंड या थर्ड फीचर बताने वाला हूँ उसके लिए आपको करना क्या होगा, लाइक ये मेरे फोल्डर है दोस्तों, यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, अगर आपको कोई फ़ोटो को सिलेक्ट करना होता है तो आप कैसे सिलेक्ट करते हैं, एक बार यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया और उसके बाद एक एक करके सिलेक्ट कर सक करते हैं ना। तो मैं आपको इसमें एक हिडन ट्रिक बता रहा हूँ, एक हिडन फीचर बता रहा हूँ दोस्तों। लाइक आपको यहाँ से लेके आपकी सारी फ़ोटोज़ को मैं यहाँ से आपको इस दूसरे फोल्डर में ले जाता हूँ जहाँ ज़्यादा फोटो है। आपको लग रहा है आपको सारी फ़ोटोज़ को आपको सिलेक्ट करना है, तो एक मेथड तो ये है कि आप यहाँ सेलेक्ट करें और उसके बाद आप यहाँ पर ये सिलेक्ट कर लें, ऐसे करके ऑल हो जाएगा। बट अगर आपको ऑल नहीं करना, कुछ बीच में करना है, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ से इसको प्रेस करके रखेंगे और अपनी फिंगर से जहाँ तक आपको सिलेक्ट करना है आप वहाँ पर तक सेलेक्ट कर सकें। लाइक मुझे यहाँ तक सेलेक्ट करना है तो आप यहाँ पर छोड़ देंगे उंगली, उंगली को छोड़ना नहीं जब तक आपको सेलेक्ट करना है, यहाँ छोड़ देंगे तो यहाँ आपकी पूरी पूरी सेलेक्ट हो चुका है। उसके बाद आप यहाँ शेयर डिलीट जो भी करना चाहें कर सकते हैं, जो कि बहुत ही कमाल का फीचर है या बोल सकते हैं बहुत ही कमाल की टिप है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट फीचर बताने वाला हूँ, वो भी बहुत काम का फीचर है, कॉपी या मूव करने के लिए बहुत ही डेफिनेटली काम का है। तो उसके लिए मैं आपको एक फोल्डर में ले चलता हूँ। लाइक मुझे ये अपनी सारी फ़ोटोज़ कहीं दूसरे फोल्डर में मूव करना है, तो उसके लिए मैंने यहाँ से इसको पकड़ के यूँ ड्रैग करके मैंने ये पूरी फ़ोटोज़ को सिलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा ट्रिक क्या है, अगर आपको कहीं कॉपी करना हो तो आप यहाँ पर कॉपी करेंगे, कॉपी मूव एल्बम करेंगे तो जाके आप कर पाएंगे। बट इसमें एक सबसे अच्छा हिडन ट्रिक ये आ रहा है, आप यहाँ तक उसको गैजेट को ओपन करेंगे, उसके बाद आपको थोड़ी देर यहाँ कोई सी भी फोटो पे क्लिक करना है जो आपने टिक कर रखी है उसको प्रेस करके रखेंगे, यहाँ सारी फोटोज़ आपके इधर आ जाएंगी, फिंगर पे आपको दिख रहा होगा, ऐसे वर्क करने लगी। आपको जिस फोल्डर में मूव करना है उस फोल्डर पर जाके यहाँ पर आपको दिख रहा है, जिस फोल्डर पे आपको मूव करना है उस फोल्डर तक उसको ले जाना है। अब यहाँ से आप देख रहे होंगे, यहाँ से उसको उस फोल्डर तक ले जाना है, लाइक मुझे कैमरे में मूव करना है और यहाँ से उसको छोड़ देंगे। जैसे ही आप वहाँ पर छोड़ेंगे तो आपको नीचे यहाँ पूछेगा कि आप दिख रहे होंगे कॉपी और मूव दिस इमेज, आपको मूव करना है तो सिंपली मूव पे क्लिक करेंगे और सारी की सारी फ़ोटोज़ आपकी यहाँ पर आप देख रहे हैं न्यू बन के भी आ गया है और यहाँ पर सारी फ़ोटोज़ आपकी मूव हो गई हैं, जो कि बहुत ही शानदार कमाल का फीचर है। यहाँ मूव कॉपी जो भी करना चाहें आप कर सकते हैं दोस्तों। तो उसके बाद जो कमाल का फीचर है, आप देख रहे होंगे कितने सारे फोल्डर हैं। दोस्तों कुछ फोल्डर ऐसे हैं, लाइक मुझे ये वाला फोल्डर है, मुझे ऊपर नहीं चाहिए, बार बार मुझे ये बार बार इग्नोर करता है, यहाँ दिखना नहीं चाहिए मुझे, ये कोई काम का नहीं है, या मुझे नीचे ही करना है, या मतलब दिखे ना, या मतलब बहुत ज़्यादा नीचे दिखे, किसी को पता नहीं चले इस फोल्डर में क्या है, तो आपको यहाँ प्रेस करके रखना है उस एल्बम को, जिस जिस एल्बम को या जिस फोल्डर को आपको मूव करना है। उसके बाद आप नीचे की तरफ उसको ड्रैग करेंगे, यहाँ जहाँ पर आपको ड्रैग करना है वहाँ तक ले जाएंगे एंड जहाँ आपको उसको छोड़ना है सिंपली वहाँ पर आप इसको छोड़ देंगे तो ये वहाँ पर नीचे की तरफ आ जाएगा और यहाँ से हट गया। चाहे दूसरा फोल्डर भी आपको हटाना हो तो ऐसे ही आप उसको नीचे की तरफ ले जाएंगे यूँ पकड़ के, और जहाँ छोड़ना हो आप उसको ईजिली यहाँ पर छोड़ देंगे। सॉरी वो ग्रुप में चला गया है, तो आप उसको नीचे करके यूँ करके छोड़ देंगे। और यहाँ पर जो ग्रुप वाला जो अभी हुआ था मैं वो भी बता देता हूँ ग्रुप क्या होता है दोस्तों। लाइक आपको कोई दो फोल्डर को एक फोल्डर का ग्रुप बनाना है या दो से चार फोल्डर को या एल्बम को एक ही एल्बम में करना है जिसको आपको फाइंड करने के लिए ईजी रहे। तो लाइक मैंने यहाँ पर पकड़ा इसको और यूँ करके मैंने इस पर छोड़ दिया, तो यहाँ पर अब दोनों कंबाई हो गई। तो ये मेरे यूट्यूब से रिलेटेड है तो मैंने यहाँ डाल दिया जैसे यूट्यूब। तो अब ये मुझे यहाँ पर यूट्यूब ही दिखाएगा और मैं उसमें जाके देखूँगा तो आप देख सकते हैं मेरे दोनों एल्बम या दोनों फोल्डर यहाँ पर दिख जाएगी। कितना भी डेटा हो आप यहाँ पर रख सकते हैं, जो कि बहुत ही कमाल का फीचर है।
उसके बाद दोस्तों जो एक और फीचर बताने वाला हूँ जो कि कमाल का है, उसके लिए आपको करना क्या होगा, लाइक आपको कोई फोल्डर को हिडन करना है या कोई एल्बम को हिडन करना है ताकि कोई उसको देख ना पाए, कोई उसको देख ना पाए। आप देख रहे होंगे दोस्तों यहाँ पर जो मेरा एक फोल्डर है DCM वाला, मुझे हिडन करना है। ये लाइक मेरे को गोवा वाला एक मेरे फोल्डर है, मुझे हिडन करना है। तो सिंपली मुझे करना क्या है, यहाँ जाना है थ्री डॉट्स में, आपको दिख रहा होगा। थ्री डॉट्स में जाने के बाद आपको जाना है हाइड और अनहाइड एल्बम में। तो ये मैंने ये दोनों फोल्डर हिडन कर दिए, DCM और ये गोवा वाला, दोनों फोल्डर को हिडन करना है मुझे, दोनों पे मैंने टिक कर दिया। टिक करने के लिए आप बैक कर दिया तो आप देखेंगे अब ये फोल्डर मेरे कहीं नहीं दिखेंगे, किसी को नहीं दिखेंगे, कोई भी इसको गैलरी मेरी लेने के बाद खोलेगा तो कहीं भी उसको दिखने नहीं वाले। ये विदाउट पासवर्ड रहता है बट फिर भी प्रोटेक्टेड रहता है। बहुत कम लोग ही जानते हैं कि इसको अनहाइड कैसे करें, हाइड कहाँ है। वापस आपको अनहाइड करना है तो यहीं थ्री डॉट्स में जाना है, हाइड और अनहाइड में जाना है और आपको यहाँ से उसको हटा देंगे टिक और ये अनहाइड होने वाला है। ये देख सकते हैं दोनों अनहाइड हो गया है। दोस्तों ये हो गया अनहाइड। और दोस्तों एक कमाल का फीचर जो सबसे अच्छा फीचर मुझे लगता है वो ये है। अब देखेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको एक फ़ोटो दिख रही होगी, यहाँ फ़ोटो पे ये कमाल का फीचर आपको सबसे पहले मैं सर्च करके बताता हूँ। लाइक मैंने दोस्तों यहाँ पर मैं सर्च पे आया, ये मैंने Sunny नाम से एक टैग बना के रखा है। जैसे ही मैं Sunny पे क्लिक करूँगा तो Sunny की जितनी भी फ़ोटोज़ होंगी Sunny नाम पे जो मैंने यहाँ टैग करके रखी होंगी सब आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप एक टैग लगा सकते हैं, उस टैग के ज़रिए शॉर्ट्स कर सकते हैं, मतलब शॉर्ट जल्दी आप अपनी फ़ोटो को एक्सेस कर पाएंगे। लाइक मैंने ये फ़ोटो जो मैंने खींची थी, ये मैंने यहाँ पर यूँ क्लिक करा, सबको सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर थ्री डॉट्स में गया, यहाँ पर मैंने करा इसको ऐड टैग में। जैसे ही मैंने ऐड टैग में करा, अब इसका नाम रख दिया मैंने नेचर, नेचर नाम से मैंने इसको सेव कर लिया, ठीक है। अब मैंने नेचर नाम से उसको सेव कर लिया और टैग लगा दिया। अब मुझे इस फ़ोटो को ढूंढना है, ये फ़ोटोज़ कौन-कौन सी है नेचर की, तो सिंपली आपको सर्च में जाना है। सर्च में जाने के बाद आपको यही टैग दिख गए होंगे जो आपने क्रिएट करें, उस टैग पे क्लिक करेंगे, जितनी भी फ़ोटो होंगी उस टैग के अंदर आप वहाँ पर दिख जाएंगे। आप टैग दूसरा, मतलब जैसे आप पहले भी मान लो ये मेरी कोई फ़ोटोज़ हैं, इन सबको मुझे टैग लगाना है, वही Sunny हैशटैग वाला, तो सबको मैंने सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पर जाना है, उसके बाद यहाँ पर थ्री डॉट में, उसके बाद ऐड टैग में, ऐड टैग करने के बाद चाहूँ तो क्रिएट कर लूँ, चाहे दोनों में से कुछ भी ले लूँ। तो लाइक मैंने Sunny वाला ले लिया है, उस पर डन कर दिया और आप देखेंगे अब मुझे ढूंढना हो तो वापस मैं गैलरी में जाऊंगा, गैलरी ओपन करने के बाद सर्च में जाऊंगा, Sunny में जाऊंगा, तो जितनी भी फ़ोटो मैंने यहाँ डाली होंगी उस टैग में, तो आप इजीली वहाँ से फिल्टर लगा सकते हैं। मतलब कि अगर आपके पास बहुत सारी फ़ोटोज़ खींचते हैं आप किसी की फैमिली फ्रेंड्स की, तो आप वहाँ पर उसका नाम से टैग लगा सकते हैं, जिसको आप इजीली उसको फिल्टर लगा के ईजिली फाइंड कर पाएंगे। अगर आपको कोई सिंगल फ़ोटो पर ऐसा करना हो, टैग लगाना हो, तो आपको उस फोटो को खोलना होगा। लाइक आपको कोई सिंगल फ़ोटो को टैग लगाना है तो आपको उस पर फ़ोटो पर क्लिक करना है, यहाँ थ्री डॉट्स में जाना है, उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ से ऊपर की तरफ करेंगे, ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर ऐसा दिख रहा होगा। आपको यहाँ जाना है एडिट में। एडिट में जाने के बाद आपको नीचे दिख रहा होगा ऐड टैग वाला ऑप्शन, आपको इस टैग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपको यहीं वहाँ पर पूरे टैग मिल जाएंगे, उसमें से कोई सा भी टैग चूज कर लीजिए या क्रिएट कर लीजिए और आप अपना टैग लगा पाएंगे। उसके बाद आपको नीचे सेव पे क्लिक कर देना है और ये टैग लग जाएगा, जो कि बहुत ही कमाल का फीचर है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो थैंक यू।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी दोस्तों मुझे कमेंट ज़रूर करें, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई दूंगा। और हो सके दोस्तों मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं दोस्तों, तो नीचे आपको Subscribe का बटन दिख रहा होगा, तो प्लीज़ Subscribe का बटन दबाना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।